Hello friends, R B W fashion में आपका स्वागत है। आज मैं आपको इन चारों चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ जिससे आपको सिलाई करने में बहुत ही आसानी होगी। चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस टूल के बारे में बताऊंगी। ये टूल बॉबिन को इसमें से डालते हैं, देखिए, और जो मशीन का व्हील होता है उसके ऊपर इसको ऐसा रखते हैं और मशीन को चलाते हैं, जिससे बॉबिन अपनी भर जाती है। और अगर आपको अगर आपको इस बॉबिन का धागा इसमें डालना है तो आप इस प्रकार से इसको, ये जो इधर वाला हिस्सा है इसमें लगाएंगे ऐसे, और इसको आप मशीन के ऊपर जो स्टैंड होता है, जो स्टील की जो रॉड होती है उस पर लगाइए और इसमें का धागा इसमें डालिए और इसे मशीन की व्हील पर लगाइए और ऐसा घुमाइए तो ये धागा, इस बॉबिन का धागा इसमें आ जाएगा रील में। ठीक है फ्रेंड, इस टूल्स के बारे में आपको यही बताने वाली थी मैं। और ये है पाइपिंग करने वाला टूल है, देखिए डोरी पाइपिंग बनाते हैं। इसका अगर वीडियो आपको देखना है तो मुझे आप कमेंट करके बताना, मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगी। और ये एक टूल है जिससे सिलाई वगैरह निकालने के लिए काम आता है। ये देखिए, इसे इस प्रकार से लगाइए। इस सिलाई को निकाल के बताऊंगी। ये देखिए, इसमें देखिए ये ऐसा निकाल देना। यहाँ से जो ये इधर जो सेंटर में हिस्सा है वो शार्प है तो उससे धागा कट जाता है और आसानी से सिलाई निकल जाती है। बिगनर के लिए बहुत ही यूज़फुल टूल है, बिगनर के लिए, और जिसे सिलाई अच्छे से आती है। ये देखिए सिलाई अच्छे से निकल रही है। अब इधर से भी ऐसे, ये देखिए, आप इजी तरीके से ये सिलाई ऐसे निकाल सकते हो। देखिए, और ये टूल बहुत ही यूज़फुल है। बार बार कैंची लेनी पड़ती है धागे को कट करने के लिए। आप इससे छोटे मोटे कट्स भी लगा सकते हो। ये देखिए, और जो सिलाई कर रहे हैं इस प्रकार का मशीन में धागा वगैरह काटने के लिए, ये देखिए सिलाई करते वक्त तुरंत इससे धागा कटता है। अब इस प्रकार से है ये कटर। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये सारे टूल्स कैसे लगे। Thank you.